सर्दियों का सीज़न चल रहा है और ऐसे में हर घर में हरे मटर तो ज़रूरी आते हैं और हरे मटर आए और घर में निमोना ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे हरे मटर के निमोने की रेसिपी, जिसमें हमने आलू के साथ साथ गोभी का भी यूज़ किया है। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिए हैं 500 ग्राम जो है वो हरे मटर, जिसका कि हम पेस्ट बनाएँगे। आठ से दस जो है फूल वो गोभी के, जिसको कि हमने तोड़ के वॉश भी कर लिया है। और इसके बाद हमने हरे मसालों में लिया है धनिया पत्ती, आठ से दस जो है वो लहसुन, चार से पाँच जो है हरी मिर्च, दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसको कि हमने रफली काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में हमने लिए हैं दो लाल टमाटर, जिसका कि हम पेस्ट नहीं बनाएँगे, इसको हम खड़े यूज़ करेंगे। और इसके बाद हमने लिया है चार से पाँच मीडियम आलू, जिसको कि हमने छील करके काट लिया है और इसे वॉश भी कर लिया है। साथ में यहाँ पे हमने कुछ सूखे मसाले भी लिए हैं। तो सूखे मसाले में हमने लिया है हाफ़ टी स्पून जो है वो पचफोरन, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार और चार से पाँच जो है वो हमने उड़द की बड़ियाँ ली हैं, जिसको कि हमने घर पे ही बनाया है। तो आप अगर बड़ियों की रेसिपी देखना चाहते हैं तो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो लिंक मिल जाएगा। और हमने यहाँ पे लिया है हींग। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गोभी को जो है वो बॉईल कर लेते हैं, ताकि जो भी गोभी की गंदगी हो वो अच्छे से साफ़ हो जाए। तो हम इसे पाँच मिनट के लिए जो है वो बॉईल करेंगे। इसके बाद हम कढ़ाई में जो है वो तेल डालेंगे और तेल को जो है वो अच्छे से गर्म कर लेंगे। और गर्म करने के बाद हम इसमें डालेंगे पचफोरन और हींग और इसे जो है एक मिनट के लिए सौंधे करेंगे। तो मटर है तो इसमें हींग ज़रूर डालें आप। इसके बाद हम गोभी को इसमें जो है वो फ्राई करेंगे। तो गोभी को हम तेल में डाल देते हैं और इसे दो से तीन मिनट के लिए ही फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे हम। और साथ में इसमें हम आलू भी डाल देंगे ताकि गोभी और आलू जो है वो साथ में फ्राई हो जाए। तो फ्राई होने के बाद हम इसे जो है वो निकाल लेंगे एक बर्तन में। और जो कढ़ाई में हमारे ऑयल बची है उसमें हम बड़ी को डालेंगे। तो अगर आपको तेल कम लगे तो आप इसमें अलग से और तेल जो है वो डाल सकती हैं। तो बड़ियों को भी हम एक मिनट के लिए जो है वो फ्राई कर लेंगे। तो जब हमारी बड़ी फ्राई हो जाए तो इसमें हम जो है मटर का पेस्ट डालेंगे।
और इसे भुनेंगे ताकि इसमें का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो जब हमारे मटर जो है वो अच्छे से भून जाए तो इसी में हम अपने जो है तैयार किए हुए हरे मसालों का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए जो है वो भुनेंगे ताकि हमारे मसाले भी अच्छे से भूनते रहें। तो इसे भुनने के बाद हम इसमें जो है वो गर्म मसाले भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले जो है वो लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार जो है वो नमक। तो अगर आप नमक को बाद में डालना चाहते हैं पानी डालने के बाद तो आप इसे बाद में ही डालिए, लेकिन नमक को जो है मसालों के साथ भुनने से हमारे मसाले जो है वो बहुत ही अच्छे से भुनते हैं और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। यहाँ पे अब हमारे मसाले जो है लगभग भून चुके हैं। तो इसी के साथ हम ऐड करेंगे यहाँ पे टमाटर और फ्राई किए हुए आलू और गोभी। तो फ्रेंड्स, अगर आप खड़े टमाटर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे काट करके डाल सकते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक इसे भी हम ढक कर के जो है वो भुनेंगे ताकि आलू और मटर अच्छे से भुने। और दो मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएँगे और इसे वापस से चलाएँगे। तो अब हमारे जो निमोना के मसाले हैं वो बिल्कुल भून करके रेडी हो गए हैं। अब हम इसमें जो है वो आवश्यकता अनुसार पानी ऐड करेंगे। तो बहुत गाढ़ा इसका जो है हम ग्रेवी नहीं रखेंगे और ना ही बहुत पतला, तो मीडियम में ही इसका ग्रेवी हम रखते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर के हम जो है वो पाँच से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाएंगे जब तक हमारा आलू जो है वो अच्छे से पक ना जाए। और बीच-बीच में इसे हम चलाते भी रहेंगे ताकि ये नीचे से पकड़े नहीं और अच्छे से पके। तो दोस्तों, अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि हमारा जो आलू है वो पका है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारा जो आलू है वो हाथों से बहुत ही अच्छे से मैश हो जा रहा है। तो इसका मतलब है कि हमारा जो आलू है वो पक गया है और हमारा निमोना भी बिल्कुल रेडी है। तो अब हम गैस को जो है वो ऑफ़ कर देते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या ठंडियों में आपके भी घर अक्सर निमोने बनते हैं और आपको निमोना कैसा लगता है।